जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, भारतीय संस्कृति में घर की बहू बेटी को देवी लक्ष्मी का रूप माना जाता है। ऐसे में उनके शुभ कर्मों और लक्षणों से घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहती है। इसलिए हमारे यहाँ हर शुभ काम घर की लक्ष्मी यानी बहू या बेटी के हाथों से संपन्न कराया जाता है। पर इसके साथ घर की गृह लक्ष्मी के उचित अनुचित कर्म का फल घर के सुख सौभाग्य पर पड़ता है। इसीलिए घर में माँ लक्ष्मी की कृपा बने रहने के लिए आवश्यक है कि घर की लक्ष्मी कुछ बुरे या अशुभ कार्यों से बचे। आज हम आपको कुछ ऐसे कार्यों के बारे में बता रहे हैं जिसे घर की औरतों को करने से बचना चाहिए। दोस्तों, पहला है झाड़ू का अपमान करना। धार्मिक मान्यताओं में झाड़ू को देवी लक्ष्मी के रूप में पूजा जाता है। ऐसे में घर की औरतों को भी झाड़ू का उचित सम्मान करना चाहिए। कई बार घर में पड़े झाड़ू को लोग पैरों से ठोकर मार देते हैं, लेकिन घर की औरतों को भूलकर भी झाड़ू को पैर नहीं लगाना चाहिए। साथ ही झाड़ू को लोगों की नज़रों से हमेशा बचाकर उचित स्थान पर रखना चाहिए। दूसरा है घर के दरवाजे को ठोकर मारना। स्त्रियों को कभी भी घर के दरवाजे को ठोकर मारकर नहीं खोलना चाहिए, क्योंकि माना जाता है कि घर के दरवाजे को ठोकर मारने से देवी लक्ष्मी रुष्ट हो जाती हैं। तीसरा है घर की दहलीज पर बैठना। दोस्तों, गृह लक्ष्मी को कभी भी घर की दहलीज पर नहीं बैठना चाहिए, ना ही यहाँ बैठकर भोजन करना चाहिए। दहलीज पर बैठकर भोजन करने से माता लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। रात में झूठे बर्तन छोड़ना। धार्मिक मान्यताओं में घर की रसोई को विशेष महत्व दिया गया है। रसोई को साफ सुथरा रखने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, पर कुछ लोग रात में झूठे बर्तन वैसे ही छोड़ देते हैं, जिससे कि देवी नाराज हो जाती है। ऐसे में घर में सुख समृद्धि बने रहने के लिए ज़रूरी है कि रात में कभी भी झूठे बर्तन नहीं छोड़ने चाहिए। तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे काम जो कभी भी घर की महिला को नहीं करने चाहिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।